रूल नंबर 103 क्या कहता है आपका? कुछ आपके वर्ड्स होते हैं, ठीक है, एग्जामिनेशन में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और आपने इनसे रिलेटेड आपके एरर स्पॉटिंग के क्वेश्चंस देखे होंगे, ठीक है, या फिर सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चंस देखे होंगे। ओके, सिंपल सा फंडा ये है कि कुछ आपके कंफ्यूजिंग आपके वर्ड्स होते हैं, लाइक आपका देखो यहाँ पे आपके दो वर्ड लिखे हुए हैं, ठीक है, एक आपका नाउन एक वर्ब है। तो ये टॉपिक इसी से रिलेटेड है कि कुछ आपके क्या होते हैं कॉमनली कंफ्यूज आपके नाउन्स एंड वर्ब पेयर होते हैं। ओके, इसका मतलब है आपको लगता है कि ये वर्ड आपका नाउन है बट वो आपका वर्ब होता है, ठीक है। कभी आपको लगता है कि ये वर्ड आपका वर्ब है लेकिन वो होता नाउन है। ओके, कॉमन जो एरर बनती है ना वो इससे बनती है, ठीक है, एडवाइस में सी और एस सी, तो ये आपको ध्यान रखना है, सी वाला नाउन है और एस सी वाला क्या है वर्ब, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है भाई ये वाला, बहुत बार पूछा गया और आपने गारंटी दे रहा हूँ एक ना एक बार इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपने देखा ही देखा होगा, ठीक है। चलिए तो इसको समझते हैं क्या है आपका। देखो सेंटेंस लिखा हुआ आपका he advises okay us on tax matters. Okay, तो यहाँ पे ही बेसिकली आपका सब्जेक्ट है, जो एडवाइसेस लिखा हुआ है ना ये आपका सी एस है, यानी आपका ये नाउन है और प्लूरल है। अब यहाँ पे देखो ही सब्जेक्ट है, अस आपका के प्रोनाउन है और ये क्या है आपका ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन है। अब ऑब्जेक्टिव केस का प्रोनाउन हम तभी यूज करेंगे जब ये आपका प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट होगा या फिर वर्ब का ऑब्जेक्ट होगा। तो इसका मतलब यहाँ पे आपका वर्ब होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि प्रेपोजिशन तो होगा नहीं, क्योंकि हमें क्या करना है भाई, एक आपका सेंटेंस का स्ट्रक्चर फॉर्म करना है ना। सब्जेक्ट होता है जिसमें वर्ब होता है, प्रेडिकेट वाला पार्ट होता है, तो प्रेडिकेट में क्या होता है आपका वर्ब होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एस ई एस आएगा ना कि सी एस, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान रखना, तो ये इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे आपके इंपॉर्टेंट है, चाहे आपका बात से रिलेटेड है, आपका ब्रीथ से रिलेटेड है, आपका एडवाइस से रिलेटेड है, ये इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्पस से। कुछ और भी है, ठीक है, एक और है आपका इंपॉर्टेंट जिससे रिलेटेड आपने काफी बार देखा होगा, ठीक है, वो है आपका प्रैक्टिस एस ई और सी में, ठीक है। तो एस सी वाला क्या है आपका वर्ब होता है, सी वाला आपका नाउन होता है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका एडवाइस का, प्रैक्टिस का, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट। बात वाला भी देखा होगा आप लोगों ने, ठीक है, सारे मैं तो कह रहा हूँ भाई सारे ही इंपॉर्टेंट है, सारे ध्यान रख लो, ठीक है। तो ये आपकी क्या होता है इंपॉर्टेंट होता है, एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछे आते हैं। जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं आपका, देखो क्या लिखा है आपका, smoking affects your health. Okay, अब यहाँ पे इफेक्ट, इफेक्ट, अच्छा ये चीज ध्यान रखना, इफेक्ट जो होता है ना ये आपका वर्ब भी होता है, इसका मतलब होता है टू कॉज, ठीक है, इसका मतलब होता है आपका टू कॉज।
ठीक है। अब यहाँ पे जहाँ पे भी चेंज का सेंस होगा वहाँ पे हम इफेक्ट को वर्ब की तरह भी यूज कर सकते हैं, ये ध्यान रखना है। लेकिन यहाँ पे क्या आपका स्मोकिंग क्या कर रही है, आपकी इन्फ्लुएंस कर रही है, ठीक है, किस चीज़ को, हमारे हेल्थ को। तो यहाँ पे क्या आएगा आपका अफेक्ट्स आएगा, क्या आएगा आपका अफेक्ट आएगा, ना कि इफेक्ट। तो ये आपको ध्यान रखना है, इफेक्ट नाउन, अफेक्ट्स आपका वर्ब। क्लियर है। योर हेल्थ क्या होगा, आपका ऑब्जेक्ट होगा, वर्ब का स्मोकिंग आपका सब्जेक्ट है, जेरंड है बेसिकली, स्मोक का आईएनजी फॉर्म जेरंड है, यहाँ पे आपका सब्जेक्ट की तरह यूज हो रहा है, यानी आपका नाउन की तरह एक्ट कर रहा है। क्लियर है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी। चार आपके सेंटेंसेस है, इनमें आपने एरर फाइंड करनी है और इनका आंसर आपने कमेंट करना है। रूल नंबर 104 क्या कहता है, अवॉइड यूजिंग आर्टिकल्स, ठीक है, कौन कौन से आर्टिकल, ए और एन आपने यूज नहीं करना और आपके नंबर्स यूज नहीं करने 1 2 3 4, ठीक है, इस तरीके से इन नाउन से पहले, ओके, एडवाइस से लेके आपका टाइम तक। क्यों ऐसा करना है आपको, क्योंकि ये जो नाउन्स होते हैं ना, ये आपके क्या होते हैं, अनकाउंटेबल होते हैं, ध्यान रखना है, ठीक है। अनकाउंटेबल है तो इनको काउंट नहीं किया जाएगा। ए और an आर्टिकल उन्हीं के साथ यूज करते हैं जो काउंटेबल नाउन होते हैं और सिंगुलर होते हैं, ठीक है। 1 2 3 4 इसलिए यूज नहीं कर सकते इनके आगे क्योंकि ये काउंटेबल होते ही नहीं है, ठीक है। तो keep these nouns in singular form and don't. अच्छा एक चीज और ध्यान रखना है, पहला रूल क्या करना है आपने, ए और एन यूज नहीं करना, नंबर्स यूज नहीं करने। दूसरी चीज आपने ये ध्यान रखनी कि इन नाउन को कभी भी आपका प्लूरल फॉर्म में नहीं लिखना। लाइक हम नहीं कह सकते इंफॉर्मेशंस, हम फर्नीचर्स नहीं कह सकते, लगेजेस हम नहीं कह सकते, ओके, ये आपको ध्यान रखना है। When referring to these nouns use quantifiers अच्छे, इनके आगे हम सम यूज कर सकते हैं, much, a little, a piece of, a bit of, इस तरीके के फ्रेजेस हम यूज कर सकते हैं इनको क्वांटिफाई करने के लिए। एग्जाम्पल देख लेते क्या लिखा है आपका, a fuel is the backbone of industry. गलत हो गया, यहाँ पे हम फ्यूल जो नाउन है वो आपका क्या इन जनरल यूज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं आपका इन जनरल हम क्या कर रहे हैं इसका यूज कर रहे हैं। कभी भी आपका फ्यूल नाउन को इन जनरल हम यूज करते हैं इसका आर्टिकल यूज नहीं होता, ठीक है। तो क्या होगा आपका, fuel is the backbone of industry, ठीक है, ओके। अच्छा अगर हम किसको किसी स्पेसिफिक फ्यूल को टारगेट कर रहे होंगे तो हम इसके साथ ए और an आर्टिकल यूज भी कर सकते हैं, ध्यान रखना है आपको, ठीक है। लाइक हम कह सकते हैं आपका, आ, petrol is a good fuel, हम ये कह सकते हैं, ठीक है। Diesel is a good fuel, हम इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, ये आर्टिकल वहाँ पे हम यूज कर सकते हैं। बट ये ध्यान रखना इन जनरल हम बात करेंगे तो इनके साथ कभी भी आर्टिकल आपको यूज नहीं करना है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट रूल क्या करना है हमारा, नेक्स्ट है आपका, देखो क्या लिखा आपका, ये है 104 ही, ठीक है, यहाँ पे आपका 103 रह गया। ही बॉट न्यू फर्नीचर्स, गलत हो जाएगा, फर्नीचर हो जाएगा, जैसे कि मैंने बताया, ना ही प्लूरल बनाना है, ना ही ए और एन यूज़ करना है इनके साथ, ठीक है। कुछ स्पेसिफिक केसेस हैं उनमें हम ए और एन यूज़ कर सकते हैं, लाइक फ्यूल के साथ हम कर सकते हैं, लाइफ के साथ कर सकते हैं, टाइम के साथ भी कर सकते हैं। जब स्पेसिफिक ड्यूरेशन की बात करेंगे तो टाइम के साथ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो स्पेसिफिक होने पे कुछ आपके नाउन्स के साथ हम यूज़ कर सकते हैं, बाकी आपके मोस्ट ऑफ द नाउन्स के साथ आपका वही रूल लगेगा कि ए और एन आर्टिकल यूज़ नहीं करना, उनका प्लूरल आपको नहीं बनाना। नौ आपके क्या सेंटेंसेस हैं, इनमें आपको एरर फाइंड करना और इनका आंसर आपको कमेंट में करना है। 105 क्या कहता है आपका, the following noun, uh, the following nouns despite ending in s are treated as singular and should take a singular verb. Obviously why, अगर ये नाउन लिखे हुए और ये आपके सिंगुलर कंसिडर होते हैं तो इनके साथ सिंगुलर वर्ब आएगा, ठीक है। अच्छा, कंफ्यूजन ये हो जाता है इनके पीछे एस लगा हुआ है, तो इससे लोग क्या कर देते हैं, इनको प्लूरल कंसिडर करते तो गलत हो जाएगा। कुछ आपके नाउन्स ये देख लो, आपका देखो मैथमेटिक्स है, इकोनॉमिक्स है, स्टैटिस्टिक्स है और आपका पॉलिटिक्स है, ये आपके सब्जेक्ट के नेम होते हैं, ठीक है। अगर ये नेम ऑफ द सब्जेक्ट है तो ये आपके क्या होंगे, सिंगुलर कंसिडर होंगे, इनका सिंगुलर वर्ब आएगा, लेकिन इनका मीनिंग डिफरेंट होगा तो इनको हम प्लूरल भी कंसिडर कर सकते हैं। मतलब सब्जेक्ट के नेम के अलावा कोई और मीनिंग है, जैसे मैथमेटिक्स है, मैथमेटिक्स आपका सब्जेक्ट का नेम भी है, लेकिन मैथमेटिक्स का एक और मतलब होता है कैलकुलेशन। लाइक मैं कहूँगा आपका, uh, my mathematics are good, is नहीं यूज होगा वहां पे, क्योंकि वहां पे आपका मैथमेटिक्स का मतलब होगा आप कैलकुलेशन। एक चीज आपको ध्यान रखना है, जब भी ये सब्जेक्ट के नेम होंगे सेंटेंस में तो इनके आगे द आर्टिकल यूज नहीं हो रहा। लाइक हम ये नहीं कह सकते the mathematics is a good subject, गलत हो जाएगा, mathematics is a good subject, clear. तो ये चीजें आपको ध्यान रखना है। अब कंफ्यूजन ये हो जाता है कि हम कैसे, हम जब हम कह रहे हैं कि इनके मीनिंग के अलावा कुछ और, इनके सब्जेक्ट के नेम के अलावा कोई और मीनिंग हो सकती है, तो वहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि अगर आर्टिकल लगा है, पॉजिटिव लगा है या फिर कोई भी चीज़ लगी हुई है आपके डिटरमिनर आर्टिकल लगा है इनको डिटरमाइन करने के लिए, तो वहाँ पे सब्जेक्ट का नेम नहीं होंगे। एक बार ये भी ध्यान रखना कि आप तो आर्टिकल की एरर हो कि आर्टिकल हमें हटाना है, तो सेंटेंस का कॉन्टेक्स्ट समझना। अगर वहाँ पे सब्जेक्ट के नेम की तरह ये यूज हो रहे होंगे तो ये सिंगुलर होंगे, सब्जेक्ट के नेम की तरह यूज नहीं हो रहे होंगे, डिफरेंट मीनिंग दे रहे होंगे other than name of the subject, तो इनके साथ आपका प्लूरल वर्ब भी हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। जैसे यहाँ पे लिखा है mathematics are her बेस्ट सब्जेक्ट सब्जेक्ट की तरह यूज़ हो रहा है तो इसके साथ इज़ आएगा, ठीक है, ना कि आर. तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में पूछी आती है। इसी का एक और एग्जांपल देखिए, the news were not very good, ठीक है, तो द न्यूज़ हो जाएगा तो इसके अकॉर्डिंग वाज आएगा, ना कि आपका वर। इससे रिलेटेड आपके कुछ सेंटेंसेस है होमवर्क के लिए, इनका आंसर आपको कमेंट में करना है। मिलते हैं in the next section. Okay, till then, जय हिंद, जय भारत।